हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका ग्लोरियस स्टडी पॉइंट क्लासेस में। मैं Shivam sharma. स्टूडेंट्स, Class 12th जो Uttarakhand Board के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 2023 का जो मॉडल सैम्पल पेपर है बोर्ड ने जारी किया है कि आपका पेपर इस पैटर्न में आएगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको एक एक चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएं। जो 2023 में आपका फिजिक्स का जो Class 12th वाले स्टूडेंट्स हैं उनका जो पेपर आने वाला है उसका सेम पैटर्न इसी तरीके का रहेगा, बिल्कुल इसी टाइप्स के पेपर बनेंगे। हाँ, क्वेश्चन ज़रूर चेंज हो सकते हैं और क्वेश्चन चेंज होंगे ही, क्योंकि ये एक ओनली, ओनली सैम्पल पेपर है, ना कि बोर्ड का कोई पेपर है। बट पैटर्न आपका सेम ही रहेगा, जो उत्तराखंड की जो साइट है उस पर भी अवेलेबल है। तो कई बच्चे जो हैं साइट से देखना चाहते हैं तो साइट से भी देख सकते हैं। बट वीडियो में आप चीज़ों को समझना ज़रूर, क्योंकि वीडियो में आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चंस आपको पहले करने हैं और कौन-कौन से क्वेश्चन आपको, अ, बाद में करने हैं और कितने वर्डों में क्वेश्चन लिखे जाएंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरीके की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे, जो आपका ये मॉडल पेपर है ये 2023 यानी फिजिक्स थ्योरी, थ्योरी पोर्शन आपका फिजिक्स और थ्योरी न्यूमेरिकल सब एक में ही आते हैं, ठीक है। थ्योरी का मीन्स है जो आपका 70 नंबर का पेपर रहेगा, प्लस 30 नंबर का जो आपका प्रैक्टिकल रहता है वो पोर्शन आपका अलग है और 70 का आपका अलग रहेगा। इस प्रश्न पत्र में कुल आपके 28 प्रश्न होंगे। सभी प्रश्न आपके क्या हैं, अनिवार्य हैं। प्रश्न संख्या 1 में 8 खंड है, यानी जो आपका प्रश्न पत्र फर्स्ट होगा उसमें आपके 8 खंड होंगे, यानी एक ही क्वेश्चन के अंदर आपके 8 खंड आएंगे, जो एक एक नंबर का आपका खंड रहेगा। प्रत्येक खंड में बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, जिसमें प्रत्येक प्रश्न के उत्तर में 4 विकल्प भी आपको दिए जाएंगे। यानी आपको एक प्रश्न पूछा जाएगा, जैसे मान लीजिए आपसे सिंपल पूछता है विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, ठीक है। आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछ देगा कि जो विद्युत धारा यानी इलेक्ट्रिक करंट है उसका मात्रक क्या होगा, उसके 4 आपको ऑप्शन दे देगा, उसके बाद उसमें आपको आंसर लिखना है। सही विकल्प अपनी उत्तर पुस्तिका में आपको लिखना है। प्रत्येक खंड में प्र-, पूछा गया प्रश्न 1 अंक का होगा, यानी जो आपका फर्स्ट ही क्वेश्चन है, ठीक है, एक एक नंबर के जिसमें प्रश्न पूछे जाएंगे वही आपका 8 नंबर का क्वेश्चन है। <coughs> तो सिंपल तरीके से बच्चों को मैं पहले ये राय देना चाहूँगा कि बच्चे जो हैं जितने भी ऐसा यूनिट हैं, जितने भी फॉर्मूलाज हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी वैल्यूज़ हैं, जो भी आप समझना चाहें उस तरीके से कि उनकी ऐसा यूनिट पीछे क्या लगती है, तो इन सब चीज़ों को मात्रक वगैरह जो भी उनकी हैं वो सब चीज़ें आप अच्छे से पढ़ लें, क्योंकि एक नंबर में आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है पेपर के पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो पेपर का जो पैटर्न है सारा चैनल पे अपलोड है कि कौन सा कितने नंबर के क्वेश्चन कैसे कैसे आएंगे, तो उस वीडियो को भी जाके आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी कुछ वीडियो का लिंक आपको दे दूंगा जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो आइए आगे बढ़ते हैं।
आगे आप देखेंगे पहले इंट्रोडक्शन जो है इसका, इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ने ज़रूरी है, इंट्रोडक्शन आपको देना ज़रूरी है कि पेपर कैसा आएगा। प्रश्न पत्र दो से सात तक के प्रत्येक प्रश्न एक अंक के हैं, यानी आप मान के चलिए कि फर्स्ट जो प्रश्न है आठ खंड आठ नंबर तो आपके यहाँ से हो गए, फिर दो से लेकर सात तक के जो प्रश्न हैं ये भी आपके कितने हैं, एक एक नंबर के हैं। यानी कहने का मतलब है कि शुरुआती जो आपके <coughs> सात प्रश्न हैं, ठीक है, वो आपके टोटल मिला के चौदह नंबर के, यानी पंद्रह नंबर लगभग लगभग मान के चलिए आप, ठीक है, चौदह नंबर के आपके प्रश्न हो जाएंगे। उसके बाद आठ से सत्रह तक के प्रत्येक प्रश्न दो अंक का रहेगा, अट्ठारह से पच्चीस तक का जो है तीन अंक के प्रश्न रहेंगे और छब्बीस से अट्ठाईस तक के प्रश्न कितने के होंगे, चार अंक के होंगे। देखिए प्रश्न पत्र में समग्र में कोई विकल्प नहीं है। यदि दो अंकों वाले दो प्रश्न, तीन अंकों वाले तीन प्रश्न में चार अंकों वाले भी सभी प्रश्नों के आंतरिक विकल्प प्रदान किया गया है, ठीक है, यानी कहने का मतलब है प्रश्न पत्र में समग्र में कोई विकल्प नहीं है, तथापि दो अंकों में आपको विकल्प देखने को मिलेगा। ऐसे प्रश्नों में केवल एक ही विकल्प का आप उत्तर देंगे। कैलकुलेटर की अनुमति आपको होगी नहीं, क्योंकि कैलकुलेटर आप लेंगे नहीं, ठीक है। और कुछ वैल्यूज़ जो आपके न्यूमेरिकल से रिलेटेड रहती हैं वो प्रश्न में आपको क्वेश्चन पेपर में आपको गिवन रहेंगी। इस चीज़ से आप इन वैल्यू को अगर आप नहीं भी याद करते हैं तो भी आपको ये पेपर में आपको लिखी हुई मिलेंगी, ठीक है। बोर्ड का जो ओरिजिनल पेपर रहता है उसमें सब वैल्यू आपको गिवन रहती हैं, ठीक है। अब बात करते हैं, यहाँ थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे पेपर किस तरीके से आएगा। जैसे यहाँ पे लिखा है, जब किसी विद्युत पर वो सॉरी जब किसी वस्तु पर आवेश आधा कर दिया जाता है, इसके कारण वस्तु के निकट किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र हो जाता है। देखिए इन क्वेश्चनों के आंसर आपको यहाँ चार विकल्प हैं, जो इसका आंसर राइट होगा उस पर आपको टिक लगाना है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपके आठ प्रश्न दिए रहेंगे यहाँ पे, उन आठ प्रश्नों के आपने उत्तर लिखने हैं, ठीक है। ऐसे ही आठ नंबर के आपके ये हो जाएंगे। उसके बाद जैसे ही आपका सेकंड प्रश्न स्टार्ट होगा, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है सिंपल सा क्वेश्चन कि अभी मैं आपको इनके आंसर नहीं बता रहा हूँ, अभी मैं सिर्फ आपको क्वेश्चन रीड करके और उनका मतलब समझा रहा हूँ। प्रकाश विद्युत प्रभाव के एक प्रयोग में निरोधी विभव 1.5 वोल्ट है। इस प्रयोग में उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा क्या होगी? एक नंबर में पूछा गया क्वेश्चन है, बिल्कुल तरीके बिल्कुल अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। आगे हम बात करेंगे, ऐसे ही करते करते हमारे करीबन सात आठ तक क्वेश्चन जो है आपके दो दोनों एक एक नंबर के सात तक के क्वेश्चन है। आठ से लेकर जो आपके क्या कहते हैं पंद्रह तक के क्वेश्चन है वो आपके दो दो नंबर में आएंगे। उसके बाद सोलहवें नंबर से क्वेश्चन आपके सोलह सत्रह तक आपके दो दो नंबर के हैं, ठीक है। उसके बाद जो अट्ठारह से लेकर आपके जो क्या कहते हैं अट्ठारह से लेकर आपके जो बाईस तक के क्वेश्चन हैं, बाईस या तेईस चौबीस और पच्चीस और छब्बीस नंबर तक आपके जो सॉरी चौ पच्चीस नंबर तक आपके प्रश्न जो हैं क्या हैं, तीन तीन नंबर के हैं और उसके बाद का छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईसवां जो प्रश्न है आपका चार चार नंबर में पूछा जाएगा। तो ये है आपका बोर्ड का पैटर्न। पूरा आप देख रहे होंगे आराम आराम से मैं इसको नीचे करता हूँ, आप स्क्रॉल करता हूँ तो आप इसे समझ सकते हैं फिजिक्स का पेपर आपका कुछ इस तरीके से बनाया जाएगा। तो सारी चीज़ें आप समझ लीजिए और इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आपको मेरे टेलीग्राम लिंक पे मिल जाएगा, चैनल पे मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें, सेम इसी नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल है GSP Classes Shivam sharma के नाम से, तो वहाँ पे जाके आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं अगर कोई यूबीएसई की साइट पे जाके नहीं देखना चाहता तो। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको फिजिक्स का पेपर बता दिया है और भी पेपर जो है Class 12 से रिलेटेड सारे मैं अपने चैनल पे अपलोड कर दूंगा, तो आप इजीली वहाँ से देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.